हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी लोग? उम्मीद है कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे और मैं भी बढ़िया हूँ, क्योंकि अब हमारे तालाब में हो चुका है बहुत सारा पानी, यानी कि तालाब में अब कोई भी ऐसी जगह नहीं बची है कि जहाँ पर एरिया कोई भी सूखा हो या कहीं पे भी ज़मीन दिख रही हो। और अभी बज चुके हैं दो और हम लोग हो चुके हैं बहुत ज़्यादा लेट तालाब पर आने में, क्योंकि कुछ ऐसे काम रहते हैं जिसकी वजह से हो जाते हैं थोड़े बहुत लेट। लेकिन फिर भी हम लोगों के पास तीन चार घंटे हैं जिसमें कि हम लोग काफ़ी सारा काम कर लेंगे। और हम लोग करेंगे आज घास की सफ़ाई, क्योंकि हमारे पूरे तालाब में हो चुका है पानी और हम लोगों को करना होगा घास को साफ़, जिसके बाद हम लोग अब पूरे तालाब में ही सिंगाड़े की बेल लगा देंगे। पहले तो पानी ही नहीं था, लेकिन अब पानी हो गया है तो तालाब में थोड़ी बहुत घास है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पूरे ही तालाब में पानी हो गया है। हालांकि तालाब जो है अभी पूरा भरा नहीं है और अगर तालाब पूरा भर जाएगा तो कहीं-कहीं यहाँ पे डूबने लायक एरिया हो जाएगा, इसीलिए इतना ही पानी हम लोगों के लिए ठीक है। और अभी हमारे तालाब में आप लोगों को दिख रहा होगा कि जगह-जगह कुछ घास जमी हुई है जिसको कि हम लोगों को करना होगा साफ, और इस घास को साफ करने के बाद ही हम लोग इस तालाब में बेल को लगा पाएंगे। घास जो है वो कहीं-कहीं थोड़ी-थोड़ी है और कहीं-कहीं बहुत ज़्यादा है। हालांकि तालाब में पानी बड़ा है तो जो घास छोटी है वो डूब गई है और जो घास बड़ी है वो पानी के ऊपर निकल आई है। लेकिन कोई बात नहीं, हम लोग इस घास को पूरा ही साफ करेंगे और ये पूरा एरिया हम लोगों का हो जाएगा जब चमाचम, तब हम लोग लगाएंगे इसमें सिंघाड़े की बेल। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आ चुका हूँ तालाब के बीच में और कि यहाँ पे बहुत सारी घास थी जो कि पानी में अब डूब कर आप लोगों को कम दिख रही होगी, और हम लोग कर रहे हैं यहाँ पे सफाई। ये आप देख सकते हो कि एक डोंगिया भर गई है और वहाँ पे घास के कुछ ढेर हैं, यहाँ पे एक ढेर है और यहाँ पे एक ढेर है और उसके बाद में यहाँ पे है। और ये आप किनारे देख सकते हो कि वहाँ पे भी बहुत सारी घास है जिसको अब हम लोग ऐसे बैठ के यहाँ पे धीरे धीरे करके यहाँ से ज़मीन से उखाड़ उखाड़ के इस डोंगिया में रखते जाएंगे और फिर डोंगिया भरने के बाद में इसको हम लेके जाएंगे उस तरफ किनारे फेंक देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ घास थी बेल के किनारे जो कि चार जगह लगी हुई थी, जिसको हम लोगों ने कर दिया है साफ़ और ये हम लोगों का इतना एरिया जो है वो बिल्कुल साफ़ हो चुका है। तो दोस्तों अब समय हो चुका है शाम के छः बजकर पचास मिनट और हम लोगों ने खैर काफ़ी जगह कर ली है और हम लोगों ने यहाँ पे जगह कर दिया। अब हम लोग कर रहे हैं यहाँ पे थोड़ा बहुत काम। ये देखिए यहाँ पे भी बहुत सारी घास जमी हुई है और अभी आप सूरज देख सकते हो, सूरज जो है वो ढलने वाले हैं क्योंकि शाम हो चुकी है और बजने वाले हैं सात, इसीलिए अब हम लोग निकलेंगे तालाब से। और हम लोगों का हो चुका है आज का काम, और तब तक के लिए देखते रहिए singhade wala vlogs. मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, बाय।